रफ्तार के सौदागर उमरान मलिक का डर अब अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भी देखने को मिल रहा है। जी हां दोस्तों, उमरान मलिक की काबिलियत का डर बड़े बड़े खिलाड़ियों को सता रहा है। इसी बीच साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी तेम्बा बवूमा ने उमरान मलिक को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। आपको बताते हैं पूरी खबर के बारे में, देखते रहिए Cricket In India. पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज की शुरुआत 9 जून से होने वाली है। टीम इंडिया और साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी जमकर तैयारी कर रहे हैं। इन सब के बीच अफ्रीकी कप्तान तेम्बा बवूमा ने बड़ा बयान दिया है। उनके इस बयान से ऐसा लग रहा है कि टीम सीरीज शुरू होने से पहले ही डर गई है। साउथ अफ्रीका को टीम इंडिया के एक घातक तेज गेंदबाज की रफ्तार डरा रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि साउथ अफ्रीका की बल्लेबाजी काफी मजबूत है, लेकिन टीम इंडिया के पास एक ऐसा घातक गेंदबाज है जिसकी दहशत सीरीज शुरू होने से पहले ही अफ्रीकी खेमे में दिखाई दे रही है। ये घातक तेज गेंदबाज कोई और नहीं बल्कि उमरान मलिक ही हैं, जिसने अपनी रफ्तार से आईपीएल में बल्लेबाजों के पसीने छूटने पर मजबूर कर दिया है। अफ्रीकी कप्तान तेम्बा बवूमा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि टीम इंडिया के लिए उमरान जैसे गेंदबाज का होना रोमांचक है। कोई भी बल्लेबाज ऐसे गेंदबाज का सामना करना नहीं चाहेगा जो 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी करता है। वे टीम इंडिया के लिए एक बड़ी खोज हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई भी बल्लेबाज 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद का सामना करना पसंद करता है। लेकिन आप उतनी ही तैयारी करते हैं जितनी आप कर सकते हैं। उमरान मलिक ने आईपीएल 2022 में अपनी घातक गेंदबाजी से बड़े-बड़े बल्लेबाजों का खेल बिगाड़ा था। उन्होंने इस सीजन एक सौ सत्तावन किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से गेंद फेंककर सभी को हैरान कर दिया था। उमरान मलिक लगातार 150 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा की गति से गेंदबाजी करते हैं। उनकी ये तेज रफ्तार अफ्रीकी खेमे को डरा रही है। आईपीएल 2022 के 14 मैचों में उमरान मलिक ने 22 विकेट अपने नाम किए थे। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, उमरान मलिक को पहले मैच से ही प्लेइंग 11 में शामिल करना चाहिए या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।